जितने भी यहाँ मीडिया पर्सन्स आए हैं, मैं आप सबको ये चीज कहना चाहती हूँ, क्योंकि आपके माध्यम से जो भी दर्शक ये चीज देख रहे हो, आप मेरे को आज यहाँ देख लीजिए। पता नहीं इस आंदोलन के चलते आप दोबारा देख पाए या ना देख पाए। अगर तो आप चाहते हैं कि पायल तड़वी, रोहित वेमुला और पोस्टर पे अगला चेहरा मेरा देखना चाहते हैं तो आपकी मर्जी, आप घर बैठ के देखिए। और अगर आप नहीं देखना चाहते तो मेरे साथ उस आंदोलन पे आइए, क्योंकि मैं आत्म मेरे आत्म, समाज के सम्मान की और आत्म सम्मान सम्मान स्वाभिमान की लड़ाई है, मैं लड़ रही हूँ। मैं जीवित होके मैंने मिसाल दे दी है, मुझे नहीं लगता मुझे कुछ ज्यादा कहने की जरूरत है। एक ही निर्णय लिया था कि नौकरी नहीं, अब न्याय चाहिए, और उस न्याय के लिए लड़ते लड़ते अब सब्र की जो हद है वो पार हो चुकी है। इसलिए आप सबके सामने है, निर्दोष यहाँ खड़ा है, नौकरी से बाहर है, दिल्ली विश्वविद्यालय के अंदर जो आरोपी है, जो क्रिमिनल है, वो कुर्सी पे बैठी है, आपके सामने है। तो ये दो किस्म की प्रक्रियाएं जो Delhi University से हो रही हैं, आप मेरे साथ एक एग्जाम्पल professor Ratan Lal का भी ले लीजिए। सीनियर प्रोफेसर है, एसोसिएट प्रोफेसर है दिल्ली विश्वविद्यालय में, आप सबको उनका केस पता होगा। क्यों दे रही हूं उनकी एग्जाम्पल, क्यों जरूरी है कि अगर आप उनका रिकॉर्ड निकाल के देखो तो उनसे पढ़ा लिखा प्रोफेसर आपको दिल्ली विश्वविद्यालय में कोई नजर नहीं आएगा। प्राचा सर बार बार ये चीज कहते हैं कि अगर एस सी एस टी का प्रोफेसर है इतना ही काफी है, उसकी काबिलियत हमें बताने की जरूरत नहीं, क्योंकि हम दावे से ये चीज कहते हैं कि वो हंड्रेड परसेंट काबिल होगा। इसीलिए एकलव्य का अंगूठा काटा जाता है। professor Ratan Lal ने, मैं आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ, प्लीज इसको दिखाइएगा कि professor Ratan Lal ने जब यूनिवर्सिटी को लिखा कि मेरा प्रोफेसरशिप क्यों रोका गया है, मैं एलिजिबल हूँ उस प्रोफेसरशिप के लिए, आप मुझे मेरे को प्रोफेसर बनने दीजिए, तो यूनिवर्सिटी आगे से रिप्लाई करती है रतन लाल सर को कि आपको इसलिए नहीं हम कर रहे प्रमोट क्योंकि आपके ऊपर एफ I R है और आपका केस पेंडिंग है। और दूसरी तरफ जो प्रिंसिपल है डॉक्टर सविता रॉय, जिनके ऊपर मैं चार्जशीट तक जमा हो चुकी है मेरे केस में, F I R S C S T के अंदर हुआ और चार्जशीट तक जमा है कोर्ट में, तो उसको अभी तक आपने वहां बिठाए रखा है। वो वहां वहां है और हम बाहर हैं। और क्यों? क्योंकि ये जो जाति है ये कभी नहीं जाती, ये सिर्फ और सिर्फ जाति है, क्योंकि जो जाति से ऊपर है वो अंदर है और उसको संरक्षण मिल रहा है, वाइस चांसलर उनकी मदद कर रहे हैं और सब बैठ के उनकी मदद कर रहे हैं, और वहां पे वो क्रिमिनल बैठी है और आए दिन पता नहीं कितने दलित आदिवासियों का भोजनों का वो गला काट रही है वहां बैठे। और वहां पे जो साजिश चल रही है वो तो चलेगी। अट्ठाईस रूप अट्ठाईस तारीख को मैं साढ़े बारह बजे से उस प्रोटेस्ट पे बैठ रही हूँ। या फैसला बहुजन समाज करेगा या वो वहां रहेंगी या आपको अपनी बहुजन बच्ची चाहिए, ये फैसला मेरा समाज करेगा। साथ देना होगा, देखना होगा जीवित तो आ जाइएगा, अगर फोटो में देखना होगा तो वो आप बता दीजिएगा, क्योंकि हमारा समाज ना तेरहवीं पे आता है, खुल के, तब नंबर लगते हैं कि किसने कौन चला गया और कौन नहीं आया। जीते जी जब आपको कोई कहता है कि मैं जातिगत भेदभाव का शिकार हूं तो आप उठ के नहीं आते। तो अब मैं भी देखूंगी बड़ा बड़ा भाषण देने वाले, बड़े बड़े नंबर लगाने वाले, कितने मेरे समाज के नेता आकर असल में मेरा साथ देते हैं। ये मेरी आप सबसे अपील है। अभी भी मैं हाथ जोड़कर अपील करूं कि अपनी बच्ची का साथ दो, अपने बच्चों का भविष्य बचाओ। शुक्रिया।